इसके पिछले वीडियो में साइन अप फॉर्म को क्रिएट किए थे। इस वीडियो में नेटफ्लिक्स का क्लोन करने वाले हैं। तो ये आपका प्रोजेक्ट है और इस प्रोजेक्ट को इस वीडियो में क्रिएट करने वाले हैं। तो चलिए इसे क्रिएट करते हैं। तो नेटफ्लिक्स को क्लोन करने के लिए ये डॉक्स है, तो इसके हेल्प से इसे क्लोन करने वाले हैं। तो फर्स्ट स्टेप में आपको कंपोनेंट्स और पेज फोल्डर क्रिएट करना होगा। तो अपने प्रोजेक्ट को वी एस कोड में ओपन करेंगे और एस आर सी फोल्डर में एक कंपोनेंट और पेज फोल्डर को क्रिएट करते हैं। तो ये आपका एस आर सी फोल्डर है और इसके अंदर कंपोनेंट्स फोल्डर क्रिएट करेंगे। कंपोनेंट्स, ये आपका एक कंपोनेंट्स का फोल्डर क्रिएट हो गया। एक पेजेस फोल्डर क्रिएट करेंगे, तो एक पेजेस फोल्डर हो गया। और पेजेस में फर्स्ट आपका पेज रहेगा होम पेज, तो एक होम पेज का फाइल क्रिएट करते हैं होम डॉट जे एस एक्स और इसमें लिखेंगे आर एफ सी। तो ये आपका एक पेज क्रिएट हो गया। कंपोनेंट्स में पहला आपका नेवबार कंपोनेंट रहेगा, तो एक नेवबार के लिए कंपोनेंट क्रिएट करेंगे। तो ये आपका नेवबार का क्रिएट हो गया। देन सेकेंड स्टेप में आपको रिएक्ट राउटर डॉम को इंस्टॉल करना होगा। तो यहाँ से कॉपी करते हैं और टर्मिनल को ओपन करेंगे और यहाँ पे पेस्ट करेंगे, तो ये इंस्टॉल हो जाएगा। तो ये आपका रिएक्ट राउटर डॉम इंस्टॉल हो गया। तो आपको ऐप डॉट जे एस एक्स में जाना है और इसमें राउट को क्रिएट करेंगे। तो सबसे पहले आपको रिएक्ट राउटर डॉम से राउटर, राउट और राउट्स को इंपोर्ट करना होगा। तो इसे क्रिएट करते हैं। तो ये आपका ऐप डॉट जे एस एक्स है और यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे रिएक्ट राउटर डॉम से राउटर, राउट और राउट्स। तो यहाँ पे राउटर लिया गया और राउटर के अंदर राउट्स है और राउट्स के अंदर आपका राउट है। राउट के अंदर एक पाथ देंगे और एक एलिमेंट। एलिमेंट के अंदर आप कंपोनेंट्स या पेज को दे सकते हैं। तो यहाँ पे होम पेज को देंगे तो ये टॉप पे इंपोर्ट हो गया। अब ये होम पेज आपके इस पाथ पे दिखेगा। तो यहाँ पे आपका होम पेज का राउट क्रिएट हो गया। थर्ड स्टेप में नेबर का कंपोनेंट क्रिएट करने वाले हैं। तो नेबर आपका कुछ इस तरीके से दिखने वाला है। तो यहाँ पे नेबर को क्रिएट करने के लिए एक फोल्डर हीरो सेक्शन का क्रिएट करेंगे और हीरो सेक्शन में नेबर को यूज़ करेंगे। तो ये आपका कंपोनेंट्स फोल्डर है और इसके अंदर हीरो सेक्शन कंपोनेंट क्रिएट करने वाले हैं। तो यहाँ पे क्रिएट करते हैं hero section dot J S X, R F C करते हैं। तो ये आपका कंपोनेंट क्रिएट हो गया। तो हीरो सेक्शन के अंदर नेबर को यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे नेबर देंगे, नेबर टॉप पे इंपोर्ट हो गया। अब हीरो सेक्शन में आपका नेबर दिखेगा और हीरो सेक्शन दिखेगा। अब हीरो सेक्शन को होम पेज पे इंपोर्ट करेंगे ताकि आपका होम पेज पे हीरो सेक्शन और नेबर दिखे। तो ये आपका होम पेज है। तो यहाँ पे हीरो सेक्शन देंगे, हीरो सेक्शन।
तो यहाँ पे आपका हीरो सेक्शन इंपोर्ट हो गया। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका नेब बार दिख रहा है और हीरो सेक्शन दिख रहा है। अब यहाँ पे नेब बार को क्रिएट करेंगे, देन हीरो सेक्शन को क्रिएट करें। तो यहाँ पे देख सकते हैं इसके बैकग्राउंड में इमेज है, तो इमेज देते हैं। तो इमेज हीरो सेक्शन में देंगे तो आपके नेब बार में भी दिखेगा और हीरो सेक्शन में भी दिखेगा। तो ये आपका हीरो सेक्शन है। तो यहाँ पे स्टाइल देंगे और स्टाइल के अंदर बैकग्राउंड देते हैं। तो यहाँ पे बैकग्राउंड देंगे और बैकग्राउंड के अंदर लीनियर ग्रेडियंट यूज़ करते हैं, लीनियर ग्रेडियंट, और इसके अंदर कलर और डिग्री देते हैं, 80 डिग्री देंगे, ब्लैक कलर देते हैं और एक ट्रांसपेरेंट करेंगे। बैकग्राउंड का यूआरएल देंगे, तो यूआरएल देते हैं। ये हो गया, ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो यहाँ पे हाइट और विड्थ देते हैं। तो ये आपका स्टाइल हो गया और यहाँ पे क्लास नेम यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे हाइट देते हैं। तो हाइट देने के लिए यहाँ पे कस्टम सीएसएस का यूज़ करेंगे। तो Tailwind CSS में कस्टम सीएसएस यूज़ करना है तो स्क्वायर ब्रैकेट का यूज़ करेंगे और यहाँ पे देते हैं 44.5 EM। तो ये यहाँ पे कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो ये आपका LG के लिए रहेगा। MD के लिए क्रिएट करते हैं हाइट 44 EM और मोबाइल में देखते हैं तो ये मोबाइल में कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो मोबाइल में हाइट देते हैं 34 EM। तो मोबाइल में कुछ इस तरीके से दिखेगा और लैपटॉप में कुछ इस तरीके से दिखेगा। अब नेब बार को क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे आपका नेब बार है, तो कुछ इस तरीके से नेब बार को क्रिएट करना है। तो नेब बार को क्रिएट करने के लिए आपको दो क्लास नेम क्रिएट करना होगा, एक लेफ्ट, लेफ्ट में आपका लोगो आएगा और एक राइट, राइट में आपका दो आइटम आएगा, एक सेलेक्टर और एक बटन। तो इसको क्रिएट करते हैं। तो ये आपका हीरो सेक्शन का कंपोनेंट है और हीरो सेक्शन में आपका नेब बार है। तो अब नेब बार कंपोनेंट में जाते हैं और नेब बार को क्रिएट करते हैं। तो ये आपका नेब बार है। तो यहाँ पे एक डिव लेंगे, ये आपका मेन डिव रहेगा और मेन डिव में एक क्लास नेम बनाते हैं लेफ्ट। तो कमेंट देते हैं लेफ्ट और एक क्लास नेम बनाएंगे लेफ्ट। तो लेफ्ट में आपका लोगो रहेगा, तो एक डिव बनाएंगे और इसमें इमेज देंगे और यहाँ पे इमेज यूआरएल देते हैं और यहाँ पे लिखेंगे नेटफ्लिक्स लोगो। ठीक, तो ये लेफ्ट के लिए हो गया और एक राइट के लिए क्रिएट करते हैं। तो कमेंट देंगे राइट और एक डिव लेंगे और इसमें एक, एक और डिव लेंगे और इसमें एक सेलेक्टर आएगा और एक बटन आएगा। तो एक डिव लेते हैं और इसके अंदर सेलेक्टर को लेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये सेलेक्टर है और सेलेक्टर में आपका ऑप्शंस है इंग्लिश और हिंदी। ठीक, अब एक बटन लेंगे तो यहाँ पे देते हैं सेलेक्टर ये आपका सेलेक्टर हो गया। और एक बटन लेंगे तो यहाँ पे बटन टैग लेते हैं और इसमें देते हैं साइन इन। तो ये साइन इन बटन हो गया। तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है, इसमें और भी स्टाइलिंग देंगे। तो ये स्ट्रक्चर क्रिएट हो गया। लेफ़्ट में आपका लोगो है, राइट में आपका सेलेक्टर है और एक बटन है। अब इसमें डिज़ाइन करते हैं तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो यहाँ पे फ्लेक्स का यूज़ करेंगे तो दोनों एक साथ आ जाएगा। तो ये आपका मेन डिव है और मेन डिव में फ्लेक्स यूज़ करते हैं और इस लोगो का विड्थ कम करते हैं। तो यहाँ पे क्लास नेम यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे लोगो का विड्थ देते हैं तो विड्थ 44, तो ये यहाँ पे 44 विड्थ आ गया। तो ये LG के लिए रहेगा, लार्ज स्क्रीन के लिए। MD के लिए भी देते हैं विड्थ 44। ठीक, मोबाइल स्क्रीन में देखेंगे तो यहाँ पे ये बड़ा दिख रहा है, तो इसको छोटा करते हैं तो विड्थ 28 करते हैं। तो मोबाइल में विड्थ कुछ इस तरीके से दिखेगा। ये हो गया। अब यहाँ पे जस्टिफाई बिटवीन का यूज़ करेंगे, लोगो आपका इधर आ जाएगा और ये सेलेक्टर है इधर आ जाएगा। तो ये आपका मेन डिव है और यहाँ पे जस्टिफाई बिटवीन यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये इधर आ गया। और टॉप से पैडिंग लेते हैं तो पी वाई फाइव लेंगे, तो यहाँ पे पी वाई फाइव हो गया। और पैडिंग एक्स एक्सिस से भी लेते हैं तो पी एक्स फाइव लेते हैं, तो यहाँ पे पी एक्स फाइव हो गया। अब ये अच्छा दिख रहा है और मोबाइल स्क्रीन में देखेंगे तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अब इन दोनों को एक साथ में लाना है तो फ्लेक्स का यूज़ करेंगे। तो ये आपका मेन है और मेन में आपका एक सेलेक्टर है और एक बटन है। तो मेन में फ्लेक्स का यूज़ करते हैं तो ये एक साथ आ गया और आइटम सेंटर करेंगे ताकि दोनों सेंटर में रहे। और यहाँ पे भी आइटम सेंटर का यूज़ करेंगे, आइटम सेंटर। अब इसको डिज़ाइन करते हैं तो ये आपका सेलेक्टर है, तो यहाँ पे बीजी ट्रांसपेरेंट करेंगे तो यहाँ पे ट्रांसपेरेंट दिखने लगा। तो इस पे क्लिक कर रहे हैं तो ये आउटलाइन आ रहा है, तो इसको नन करेंगे तो यहाँ पे आउटलाइन नन करते हैं। अब इस पे ये आउटलाइन नहीं आए। तो ये आपका सेलेक्टर का डिव है। अब यहाँ पे बैकग्राउंड कलर देते हैं, बीजी कस्टम कलर देंगे तो स्क्वायर ब्रैकेट का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे ये ब्लैक दिख रहा है। टेक्स्ट वाइट करते हैं, टेक्स्ट वाइट, तो ये वाइट दिखेगा। और यहाँ पे दोनों ये चिपका हुआ है तो एम एक्स फोर करते हैं, तो मार्जिन का यूज़ करेंगे एम एक्स फोर।
तो ये यहाँ से इधर आ गया। अब यहाँ पे एक्स एक्सिस में पैडिंग को यूज़ करेंगे तो पी एक्स फाइव करते हैं, यहाँ पे पी एक्स फाइव करेंगे तो यहाँ पे पैडिंग एक्स एक्सिस में फाइव ले लिया और पैडिंग वाई एक्सिस में वन करते हैं तो यहाँ पे पी वाई वन करेंगे तो यहाँ पे वाई एक्सिस में पैडिंग ले लिया। यहाँ पे बॉर्डर रेडियस का यूज़ करते हैं तो राउंडेड एम डी करेंगे तो यहाँ पे राउंडेड एम डी करते हैं। हाँ, अब ये अच्छा दिख रहा है। तो इसको कुछ इस तरीके से क्रिएट करना है तो यहाँ पे बॉर्डर का यूज़ करेंगे तो यहाँ पे बॉर्डर यूज़ करते हैं, बॉर्डर कस्टम बॉर्डर देंगे 1.5 पिक्सल, तो यहाँ पे आपका बॉर्डर दिख रहा है। बॉर्डर का कलर देते हैं तो बॉर्डर का कलर कुछ इस तरीके से देंगे तो यहाँ पे बॉर्डर कलर देते हैं, बॉर्डर ग्रे 600, तो यहाँ पे बॉर्डर का कलर आ गया। और इस पे क्लिक कर रहे हैं तो ये वाइट रिंग दिख रहा है। तो इसको कैसे क्रिएट करेंगे, तो यहाँ पे होवर का यूज़ करेंगे, होवर, और Tailwind CSS में रिंग क्रिएट करना हो तो रिंग देंगे और रिंग टू करते हैं। अब इस पे होवर करेंगे तो ये ब्लू रिंग दिख रहा है। अब इस ब्लू रिंग का कलर चेंज करते हैं तो होवर का यूज़ करेंगे, होवर रिंग ग्रे 200, तो यहाँ पे रिंग का कलर जो है वो ग्रे हो गया। तो इसको कुछ इस तरीके से क्रिएट करना है तो ओपेसिटी कम करते हैं, तो यहाँ पे ओपेसिटी कम करेंगे तो यहाँ पे ओपेसिटी 80 करेंगे तो इसका ओपेसिटी 80 हो गया। तो यहाँ पे ओपेसिटी 80 हो गया, ठीक। अब साइन इन बटन को क्रिएट करते हैं और यहाँ पे क्लास नेम का यूज़ करते हैं और टाइप बटन देंगे। तो ये आपका बटन कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो यहाँ पे बैकग्राउंड कलर देते हैं तो बीजी कस्टम कलर देंगे, स्क्वायर ब्रैकेट यूज़ करते हैं और इसमें कलर देते हैं। तो यहाँ पे ये कलर दिख रहा है। टेक्स्ट को वाइट करेंगे तो टेक्स्ट वाइट करते हैं तो ये टेक्स्ट वाइट हो गया। और पैडिंग देंगे तो पी एक्स फाइव करते हैं और पैडिंग वाई एक्सिस में वन पॉइंट फाइव करते हैं तो ये हो गया। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये पैडिंग वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस में ले लिया। तो यहाँ पे बॉर्डर रेडियस का यूज़ करते हैं तो राउंडेड एल जी करेंगे तो यहाँ पे बॉर्डर रेडियस है। फॉन्ट बोल्ड करते हैं, फॉन्ट बोल्ड, तो यहाँ पे आपका फॉन्ट बोल्ड हो गया। और इस पे होवर करें तो इसका कलर चेंज हो रहा है, जैसे यहाँ पे देख सकते, इस पे होवर करने पे इसका कलर चेंज हो रहा है। तो यहाँ पे होवर प्रॉपर्टीज़ का यूज़ करेंगे, बीजी और कलर देते हैं। तो इस पे क्लिक कर रहे हैं तो ये चेंज हो रहा है। तो यहाँ पे आपका 80% नेबर क्रिएट हो गया। अब इसको कुछ इस तरीके से क्रिएट करना है। तो यहाँ पे जस्टिफाई बिटवीन दिया गया था, उसको जस्टिफाई अराउंड करेंगे। तो यहाँ पे आपका जस्टिफाई बिटवीन है तो इसको रिमूव करते हैं और जस्टिफाई अराउंड करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये अब इस तरीके से दिख रहा है और इंस्पेक्ट करेंगे तो मोबाइल में कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो मोबाइल में भी जस्टिफाई अराउंड यूज़ हो रहा है, लेकिन मोबाइल में हमें जस्टिफाई बिटवीन करना है। तो ये जस्टिफाई अराउंड एल जी रहेगा और एम डी में भी जस्टिफाई अराउंड करेंगे। तो एम डी यूज़ करते हैं और यहाँ पे जस्टिफाई अराउंड देंगे। ठीक, अब यहाँ पे जस्टिफाई बिटवीन का यूज़ करते हैं तो मोबाइल में आपका जस्टिफाई बिटवीन यूज़ होगा। ठीक है, और ये जो सेलेक्टर है इसका थोड़ा सा पी एक्स कम करते हैं तो ये कुछ इस तरीके से दिखे। तो यहाँ पे पैडिंग एक्स एक्सिस में कम करना होगा। तो ये आपका सेलेक्टर है और यहाँ पे पी एक्स फाइव दिया गया है। तो ये पी एक्स एल जी और एम डी में फाइव रहेगा। तो यहाँ पे एल जी का यूज़ करेंगे और M D P X five करेंगे और मोबाइल स्क्रीन में पी एक्स थ्री करते हैं। तो इस सेलेक्टर पे पी एक्स थ्री हो गया और ये आपका साइन इन है, तो यहाँ पे साइन इन करते हैं। तो ये सेलेक्टर आपके मोबाइल में भी अच्छा दिख रहा है और ये डेस्कटॉप में भी अच्छा दिख रहा है। और इस पर क्लिक कर रहे हैं तो ये कर्सर पॉइंटर आना चाहिए। तो यहाँ पे कर्सर पॉइंटर का यूज करेंगे और इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपका कर्सर दिखेगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपका नेबर क्रिएट हो गया। तो एक बार आपको नेबर और अच्छे से समझा देता हूँ। एक डिव बनाया गया और जिसमें आपका एक लेफ्ट क्लास है और एक राइट क्लास है। राइट क्लास में दो आइटम है, एक सेलेक्टर है और एक बटन है। और ये आपका मेन डिव है। तो मेन डिव में फ्लेक्स का यूज़ किया गया ताकि दोनों एक साथ आ जाए। दोनों को इक्वल डिस्टेंस देने के लिए जस्टिफाई अराउंड का यूज़ किया गया, लार्ज डिवाइस के लिए और मीडियम डिवाइस के लिए। और स्मॉल डिवाइस में आपका जस्टिफाई बिटवीन दिखेगा। और दोनों को सेंटर में लाने के लिए आइटम सेंटर का यूज़ किया गया। और टॉप से पैडिंग लेने के लिए पी वाई फाइव और राइट से पैडिंग लेने के लिए पी एक्स फाइव का यूज़ किया गया। और ये आपका लोगो है और यहाँ पे विड्थ और हाइट दिया गया। और राइट में दो आइटम है, ये आपका सेलेक्टर और एक बटन।
तो ये कुछ इस तरीके से आपका नेव बार दिख रहा है। तो नेव बार तो क्रिएट हो गया। अब हीरो सेक्शन को क्रिएट करते हैं। तो हीरो सेक्शन कुछ इस तरीके से क्रिएट होगा। तो क्रिएट करते हैं। तो हीरो सेक्शन में जाएंगे। हीरो सेक्शन में ये आपका नेव बार है। तो यहाँ पे हीरो सेक्शन को क्रिएट करते हैं। तो कमेंट देंगे और एक डिव लेंगे और इसके अंदर एक और डिव लेते हैं और एक एच वन लेंगे और एच वन में आपका ये टेक्स्ट रहेगा। तो यहाँ पे पेस्ट करते हैं। ठीक है, तो ये आपका एच वन हो गया। और एक पैराग्राफ लेंगे और यहाँ पे एक पैराग्राफ है तो इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पे एक पैराग्राफ लेंगे और इसमें पेस्ट करेंगे। तो ये आपका एक पैराग्राफ हो गया। एक और पैराग्राफ लेंगे और जिसमें आपका ये आएगा, तो इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पे पेस्ट करेंगे। तो ये आपका सेकंड पैराग्राफ हो गया। और ये क्रिएट करना है एक इनपुट और एक बटन। तो बटन और इनपुट क्रिएट करने के लिए एक डिव लेंगे। ये आपका पैराग्राफ हो गया और एक डिव लेते हैं और डिव में आपका एक इनपुट आएगा और एक बटन आएगा। तो यहाँ पे इनपुट लेते हैं और एक बटन लेंगे और बटन के अंदर दो आइटम है और बटन के अंदर एक टेक्स्ट है और एक आइकन है। तो यहाँ पे पी टैग का यूज़ करते हैं और इसमें देते हैं गेट स्टार्टेड। ठीक, तो यहाँ पे एक टेक्स्ट आ गया गेट स्टार्टेड और एक एसपीजी आइकन लेंगे। तो यहाँ पे एक एसपीजी आइकन लेते हैं। तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अभी ये टेक्स्ट ब्लैक है, अब इसे स्टाइल देते हैं। तो ये एच वन है, ये पैराग्राफ है। तो यहाँ पे क्लास नेम का यूज़ करते हैं और टेक्स्ट को पहले वाइट करते हैं। तो ये टेक्स्ट वाइट हो गया। इन सभी को यहाँ पे सेंटर में लाना है। तो सेंटर में लाने के लिए फ्लेक्स और जस्टिफाई सेंटर का यूज़ करते हैं। तो पहले यहाँ पे कंटेनर का यूज़ करेंगे, कंटेनर एम एक्स ऑटो। तो ये दोनों तरफ से इक्वल स्पेस ले लेगा। अब यहाँ पे फ्लेक्स का यूज़ करेंगे और जस्टिफाई सेंटर करेंगे। तो ये हीरो सेक्शन सेंटर में आ जाएगा और आइटम भी सेंटर करते हैं और हाइट देंगे। तो हाइट 96 देते हैं। तो ये यहाँ पे आ जाएगा। और ये आपका एच वन है और एच वन में आपका टेक्स्ट वाइट किया गया है। अब टेक्स्ट सेंटर करते हैं, टेक्स्ट सेंटर।
तो ये सेंटर में आ गया। और टेक्स्ट का फॉन्ट साइज चेंज करेंगे तो टेक्स्ट फाइव एक्सएल करते हैं, तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। और फॉन्ट को बोल्ड करेंगे तो ये फॉन्ट बोल्ड हो गया। तो ये हो गया। और इंस्पेक्ट करेंगे तो ये मोबाइल में कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो यहाँ पे टेक्स्ट का फॉन्ट साइज चेंज करेंगे तो इसको एल जी करते हैं और एम डी में भी टेक्स्ट फाइव एक्सएल आएगा और जो भी चेंजेज होगा वो मीडियम साइज़ में करेंगे आगे। तो ये मोबाइल में अब छोटा हो गया। तो मोबाइल में थ्री एक्सएल देते हैं, टेक्स्ट थ्री एक्सएल। तो मोबाइल में ये थ्री एक्सएल दिख रहा है। और यहाँ से पैडिंग देते हैं एक्स एक्सिस में, तो पी एक्स फाइव करेंगे तो ये एक्स एक्सिस में कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो ये आपका एच वन क्रिएट हो गया। अब पैराग्राफ को क्रिएट करते हैं। तो पैराग्राफ में पहले टेक्स्ट वाइट दिया गया है। अब टेक्स्ट को सेंटर करेंगे, टेक्स्ट सेंटर, और टेक्स्ट का फॉन्ट साइज देते हैं तो एल जी में टेक्स्ट टू एक्सएल देंगे, टू एक्सएल, तो ये टू एक्सएल दिख रहा है। और यहाँ पे जो ये एच वन दिख रहा है उसको मार्जिन बॉटम देते हैं फाइव, तो यहाँ पे एम बी फाइव करेंगे तो ये मार्जिन बॉटम ले लिया। इस पैराग्राफ का टेक्स्ट टू एक्सएल है एल जी में, एम डी में भी टू एक्सएल देंगे तो इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पे एम डी करेंगे, बट मोबाइल में एक्सएल करेंगे तो टेक्स्ट एक्सएल। तो ये मोबाइल में आपका कुछ इस तरीके से दिख रहा है और लैपटॉप में ये इस तरीके से दिख रहा है। देन सेकेंड पैराग्राफ पे जाएंगे तो यहाँ पे टेक्स्ट वाइट है तो यहाँ पे टेक्स्ट सेंटर करेंगे तो ये सेंटर में आ जाएगा। और इस पैराग्राफ को भी मार्जिन बॉटम देते हैं तो यहाँ पे एम बी फाइव करेंगे। अब ये अच्छा दिख रहा है। अब इस पैराग्राफ का फॉन्ट साइज चेंज करेंगे तो इसका टेक्स्ट एक्सेल करेंगे एल जी में और एम डी में भी, तो यहाँ पे एम डी करेंगे और मोबाइल स्क्रीन में एल जी करेंगे तो यहाँ पे टेक्स्ट एल जी करेंगे और मोबाइल स्क्रीन में इसका फॉन्ट साइज इस तरीके से दिखेगा और लैपटॉप में इस तरीके से। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो पहले से क्लोन किया गया है वो कुछ इस तरीके से दिख रहा है। यहाँ पे दोनों टेक्स्ट इक्वल दिख रहे हैं। तो इसको कैसे क्रिएट करेंगे, तो यहाँ पे बी आर टैग का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे बी आर टैग को यूज़ करेंगे तो यहाँ पे बी आर टैग यूज़ करते हैं और क्लास नेम यूज़ करेंगे एल जी हिडन और एम डी हिडन, और एक और होता है स्मॉल डिवाइस में भी हिडन रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं दोनों एक साथ आ गया और लैपटॉप में ये इस तरीके से दिख रहा है। तो यहाँ पे L G hidden M D hidden का क्या मतलब है, जैसे यहाँ पे आप बी आर टैग का यूज़ किए तो एक स्पेस ले लिया, तो इस स्पेस का रिक्वायर्ड है आपके मोबाइल में, लैपटॉप में नहीं। तो यहाँ पे एक क्लास नेम का यूज़ किया गया हिडन, ये हिडन रहेगा आपके एल जी में, मीडियम में और एस एम में। मोबाइल में ये बी आर दिखेगा, तो इसीलिए इस क्लास नेम का यूज़ किया गया है। तो ये आपका सेकंड पैराग्राफ भी क्रिएट हो गया। अब यहाँ पे इनपुट को क्रिएट करना है, तो इनपुट को क्रिएट करते हैं। तो इस इनपुट को यहाँ पे सेंटर में लाना है, तो फ्लेक्स का यूज़ करेंगे और जस्टिफाई सेंटर करते हैं, आइटम भी सेंटर करेंगे, तो ये दोनों सेंटर में आ गया। अब इनपुट और बटन को क्रिएट करते हैं, तो पहले इनपुट को क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे इनपुट देख सकते हैं कुछ इस तरीके से इसे क्रिएट करना है, तो यहाँ पे इसको उस तरीके से क्रिएट करते हैं। तो ये आपका इनपुट है, तो इनपुट में क्लास नेम का यूज़ करते हैं सी एल एस बी जी, तो यहाँ पे कलर देते हैं, तो ये बैकग्राउंड कलर आ गया। और टेक्स्ट को वाइट करते हैं, टेक्स्ट वाइट, तो यहाँ पे टेक्स्ट वाइट हो जाएगा, जो भी आप कुछ लिखेंगे ये वाइट दिखेगा। और टेक्स्ट एल जी करते हैं, टेक्स्ट एल जी, तो ये थोड़ा सा इसका टेक्स्ट चेंज हो जाएगा। और पी वाई थ्री देते हैं, पैडिंग यहाँ पे पी वाई थ्री हो गया। और पी एक्स भी थ्री देंगे, पी एक्स थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे ये पी एक्स थ्री हो गया। और विड्थ देंगे तो विड्थ 96 देते हैं, तो ये विड्थ आपके एल जी में दिखेगा। तो यहाँ पे एल जी का यूज़ करेंगे तो ये एल जी में विड्थ दिखेगा। और एम डी में भी विड्थ देते हैं 96, ठीक है। और यहाँ पे बॉर्डर रेडियस का यूज़ करेंगे तो राउंडेड एम डी करते हैं, तो राउंडेड एम डी हो गया। और इसको कुछ इस तरीके से क्रिएट करना है, तो यहाँ पे ओपेसिटी का यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे ओपेसिटी 80 देते हैं, तो ये ओपेसिटी 80 हो गया। अब यहाँ पे बॉर्डर का यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे बॉर्डर देते हैं, तो यहाँ पे आपका बॉर्डर आ गया। और बॉर्डर का कलर चेंज करेंगे, बॉर्डर ग्रे 300, तो बॉर्डर का कलर भी चेंज हो गया। और इस पे होवर करें तो ये रिंग दिखे, तो यहाँ पे रिंग का यूज़ करेंगे, होवर रिंग 1, और इस पे होवर कर रहे हैं तो आपका ये रिंग दिख रहा है। और रिंग का कलर चेंज करेंगे तो होवर रिंग ग्रे 50, ठीक है। और इस पे क्लिक कर रहे हैं तो ये आउटलाइन आ रहा है, इसको रिमूव करेंगे तो यहाँ पे आउटलाइन नन करते हैं तो ये चला गया। तो यहाँ पे देखिए ये आउटलाइन चला गया। तो इस पे होवर कर रहे हैं तो ये रिंग दिख रहा है। अब यहाँ पे प्लेस होल्डर का यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे प्लेस होल्डर देते हैं ईमेल एड्रेस, तो यहाँ पे आपका प्लेस होल्डर दिख रहा है। तो यहाँ पे बटन को क्रिएट करते हैं, तो ये आपका बटन है और बटन में टाइप देते हैं बटन, क्लास नेम देंगे, क्लास नेम के अंदर बैकग्राउंड कलर देते हैं, तो यहाँ पे बीजी कलर देंगे, तो यहाँ पे आपका बैकग्राउंड कलर आ गया। इन दोनों को एक साथ में करना है तो फ्लेक्स का यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे फ्लेक्स देते हैं, फ्लेक्स आइटम सेंटर, ये दोनों सेंटर में आ गया। और यहाँ पे पैडिंग का यूज़ करेंगे वाई एक्सिस और एक्स एक्सिस में, तो पी वाई थ्री देते हैं और पी एक्स फाइव देते हैं, तो ये यहाँ पे आ गया। और राउंडेड एल जी करेंगे, राउंडेड एल जी, तो यहाँ पे बॉर्डर रेडियस आ गया। अब इस पैराग्राफ, अब इस टेक्स्ट को, अब इस टेक्स्ट का कलर चेंज करते हैं, तो यहाँ पे क्लास नेम का यूज़ करेंगे और टेक्स्ट वाइट करते हैं और फॉन्ट बोल्ड करेंगे और टेक्स्ट एल जी करते हैं और टेक्स्ट एक्सेल करेंगे, तो टेक्स्ट एक्सेल हो गया। और इन दोनों में गैप देते हैं, तो यहाँ पे गैप 2 देंगे, तो यहाँ पे आपका गैप आ गया। और इन दोनों में भी गैप देना है, तो यहाँ पे स्पेस एक्स एक्सिस में 2 देंगे, तो यहाँ पे देख सकते हैं इन दोनों में गैप आ गया। और इस पैराग्राफ में मार्जिन बॉटम देते हैं, तो ये आपका पैराग्राफ है, यहाँ पे मार्जिन बॉटम देते हैं 5, तो यहाँ पे मार्जिन बॉटम फाइव आ गया और ये टॉप पे दिख रहा है, तो इसको इस तरीके से क्रिएट करना है। तो ये आपका हीरो सेक्शन 80% क्रिएट हो गया। इस हीरो सेक्शन को कुछ इस तरीके से क्रिएट करना है। तो आपको नेब बार में मार्जिन बॉटम का यूज़ करना होगा। तो मार्जिन बॉटम का यूज़ करते हैं नेब बार में। तो नेब बार कंपोनेंट में जाएंगे और यहाँ पे मार्जिन बॉटम 28 देते हैं। तो यहाँ पे मार्जिन बॉटम 28 आ गया। तो ये आपके एलजी में दिखेगा, एमडी में भी मार्जिन बॉटम 28 रहेगा। तो यहाँ पे मार्जिन बॉटम 28 ले लिया और इंस्पेक्ट करेंगे तो ये मोबाइल में रिस्पॉन्सिव नहीं रह पाया। तो यहाँ पे मोबाइल के लिए मार्जिन बॉटम 10 करेंगे, ठीक है। तो मोबाइल स्क्रीन में इनपुट और बटन को कुछ इस तरीके से क्रिएट करने के लिए आपको हीरो सेक्शन में फ्लेक्स रैप का यूज़ करना होगा। तो ये आपका हीरो सेक्शन है और हीरो सेक्शन के अंदर आपका ये इनपुट और बटन का डिव है। तो यहाँ पे फ्लेक्स रैप का यूज़ करेंगे तो मोबाइल स्क्रीन में कुछ इस तरीके से दिखेगा। तो ये अब कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अब यहाँ पे इनपुट में विड्थ देते हैं मोबाइल स्क्रीन के लिए। तो ये इनपुट है और एमडी और एलजी में विड्थ 96 दिया गया है। मोबाइल स्क्रीन के लिए 80 देते हैं, तो ये 80 ले लिया। अब इनपुट में मार्जिन बॉटम का यूज़ करते हैं। तो ये आपका इनपुट है और यहाँ पे मार्जिन बॉटम 5 देंगे। तो अब ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है, बट लैपटॉप में कुछ इस तरीके से दिखने लगा। तो यहाँ पे मार्जिन बॉटम 0 करेंगे तो एल जी एम बी 0 करेंगे और एम डी में भी मार्जिन बॉटम 0 करेंगे। तो लार्ज डिवाइस में मार्जिन बॉटम 0 हो गया और मोबाइल में मार्जिन बॉटम 5 हो गया। तो ये बिल्कुल रिस्पॉन्सिव है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बिल्कुल रिस्पॉन्सिव है। सरफेस प्रो 7 में देखेंगे तो ये इस तरीके से दिखेगा और रेडमी नोट 10s में देखेंगे तो ये इस तरीके से दिखेगा। तो ये बिल्कुल रिस्पॉन्सिव है। तो एक बार हीरो सेक्शन के लिए रिकॉल करते हैं। तो ये आपका हीरो सेक्शन का डिव है जिसमें एक एच वन लिया गया था और इसमें दो पैराग्राफ और एक डिव। डिव में आपका इनपुट और बटन था, ठीक है। और मेन डिव में कंटेनर एम एक्स ऑटो का यूज़ किया गया था ताकि दोनों तरफ से इक्वल स्पेस आ जाए। फ्लेक्स और जस्टिफाई सेंटर का यूज़ किया गया था ताकि दोनों सेंटर में आ जाए। और ये आपका एच वन है और ये दोनों पैराग्राफ है। तो ये पहले से क्लोन किया गया था और ये वीडियो के साथ क्लोन किया जा रहा है, तो दोनों सिमिलर दिख रहा है। तो ये आपका हीरो सेक्शन क्रिएट हो गया। अब यहाँ पे देख सकते हैं जो पहले से क्लोन किया गया था उसका बॉडी का बैकग्राउंड कलर ब्लैक है और यहाँ पे हॉरिजेंटल लाइन दिया गया है, तो इसको कैसे क्रिएट करेंगे? तो सबसे पहले इंडेक्स डॉट सी एस एस में जाएंगे और बैकग्राउंड कलर देंगे अपने बॉडी का। तो यहाँ पे बॉडी को लेते हैं और इसके अंदर बैकग्राउंड कलर देंगे ब्लैक, ठीक है। तो यहाँ पे बॉडी का बैकग्राउंड कलर ब्लैक हो गया। और यहाँ पे हॉरिजेंटल लाइन का यूज़ करना है, तो हॉरिजेंटल लाइन को यूज़ करेंगे इस हीरो सेक्शन के बाद। तो यहाँ पे एक फ्रेगमेंट का यूज़ करते हैं और फ्रेगमेंट के अंदर इसको देंगे, ठीक है। अब इस फ्रेगमेंट के अंदर आपका ये हीरो सेक्शन आ गया और हीरो सेक्शन के बाद आपको हॉरिजेंटल लाइन यूज़ करना है। तो एक डिव यूज़ करेंगे, डिव, और यहाँ पे क्लास नेम देंगे एच आर लाइन, ठीक। अब इस एच आर लाइन को इंडेक्स डॉट सी एस एस में यूज़ करेंगे। अब यहाँ पे क्लास नेम यूज़ करते हैं एच आर लाइन और अप्लाई डायरेक्टिव का यूज़ करेंगे ताकि आप ताकि आप Tailwind CSS को लिख सकें। तो यहाँ पे बैकग्राउंड कलर देते हैं और हाइट 2.5 देते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका ये हॉरिजेंटल लाइन दिख रहा है। तो यहाँ पे आपका ये हॉरिजेंटल लाइन भी क्रिएट हो गया। तो थर्ड स्टेप में एक नेव बार को क्रिएट किया गया था, फोर्थ स्टेप में हीरो सेक्शन को क्रिएट किए, फिफ्थ स्टेप में आपको एंजॉय कंपोनेंट को क्रिएट करना होगा। एंजॉय कंपोनेंट आपका कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो आपको इस वीडियो को डाउनलोड करना है तो आपको डॉक्स पे जाना होगा और यहाँ पे जितने भी वीडियो को यूज़ किया गया है उन सबको आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस डाउनलोड बटन पे क्लिक करना है और ये डाउनलोड हो जाएगा। तो इसको क्रिएट करते हैं। तो फिफ्थ स्टेप में आपको एंजॉय कंपोनेंट को क्रिएट करना है। तो एक कंपोनेंट क्रिएट करना होगा एंजॉय, तो क्रिएट करते हैं। तो ये कंपोनेंट है, एक कंपोनेंट क्रिएट करते हैं enjoy dot J S X, R F C करेंगे और इस एंजॉय को होम पेज पे इंपोर्ट करेंगे। तो हीरो सेक्शन के बाद आपका एंजॉय कंपोनेंट आएगा, ये टॉप पे इंपोर्ट हो गया। तो यहाँ पे देख सकते हैं आपका एंजॉय कंपोनेंट दिख रहा है, ठीक है। तो एंजॉय कंपोनेंट क्रिएट करने के लिए दो क्लास नेम का यूज़ करना होगा, एक लेफ्ट एक राइट। तो इसको क्रिएट करते हैं। तो एंजॉय कंपोनेंट को क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे एक डिव टैग लेंगे और डिव के अंदर एक कमेंट देते हैं लेफ्ट, ये आपका लेफ़्ट के लिए हो गया और क्लास नेम बनाएंगे लेफ़्ट। लेफ़्ट के अंदर एक एच टू और एक पैराग्राफ आएगा और एक राइट का कमेंट देते हैं और यहाँ पे राइट क्लास नेम देंगे राइट। राइट में आपका वीडियो आएगा। तो यहाँ पे कुछ इस तरीके से इसे क्रिएट करना है। तो इसको कॉपी करेंगे और यहाँ पे एक एच टू लेंगे और इसमें पेस्ट करेंगे। सेम ऐसे ही पैराग्राफ के लिए करते हैं। तो यहाँ पे पैराग्राफ लेंगे, तो ये आपका पैराग्राफ के लिए हो गया। अब वीडियो टैग का यूज़ करते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे वीडियो टैग का यूज़ करेंगे, विड्थ और हाइट को रिमूव करते हैं और यहाँ पे क्लास नेम का यूज़ करेंगे सी एल एस, ठीक है। और यहाँ पे सोर्स का यूज़ करेंगे, सोर्स एस आर सी देंगे, एस आर सी के अंदर वीडियो का पाथ देंगे। तो पाथ देने के लिए आपको अपने वीडियो को अपने फाइल में इंपोर्ट करना होगा। तो पब्लिक फोल्डर में जाएंगे और पब्लिक फोल्डर के अंदर एक वीडियो फोल्डर क्रिएट करेंगे और वीडियो फोल्डर के अंदर आपका वीडियो रहेगा और इसका पाथ देना है तो स्लैश वीडियो करेंगे, वीडियो, और वीडियो के अंदर v one dot M P four है, ठीक है। तो यहाँ पे वीडियो का पाथ आ गया और यहाँ पे टाइप देंगे, टाइप वीडियो एम पी फोर। तो यहाँ पे वीडियो का पाथ आ गया। तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अब हमें टेक्स्ट का कलर चेंज करना है, तो यहाँ पे क्लास नेम का यूज़ करेंगे सी एल एस टेक्स्ट वाइट। तो ये दोनों वाइट हो गया। इन दोनों को एक साथ में लाना है तो फ्लेक्स का यूज़ करेंगे। तो ये आपका मेन डिव है और मेन डिव के अंदर फ्लेक्स देंगे तो ये दोनों एक साथ आ गया। और यहाँ पे जस्टिफाई इवेनली का यूज़ करेंगे ताकि दोनों तरफ से इक्वल स्पेस ले ले। तो यहाँ पे जस्टिफाई इवेनली का यूज़ करते हैं। तो यहाँ पे दोनों तरफ से इक्वल स्पेस ले लिया। इन दोनों को सेंटर में लाना है तो आइटम सेंटर करेंगे, तो आइटम सेंटर, तो ये दोनों सेंटर में आ गया। और टॉप से पैडिंग देते हैं तो पी वाई ट्वेंटी देंगे, तो यहाँ पे पी वाई ट्वेंटी देते हैं तो ये यहाँ पे पी वाई ट्वेंटी आ गया। ये पी वाई आपके एल जी में रहेगा और एम डी में, तो यहाँ पे L G P Y twenty देते हैं, एम डी पी वाई ट्वेंटी, ठीक है। अब हमें टेक्स्ट का फॉन्ट साइज चेंज करना है तो यहाँ पे टेक्स्ट फाइव एक्सएल करते हैं तो आपका टेक्स्ट फाइव एक्सएल हो गया। और, और फॉन्ट बोल्ड करते हैं तो फॉन्ट बोल्ड हो गया। और मार्जिन बॉटम फाइव देंगे, एम बी फाइव, तो यहाँ पे मार्जिन बॉटम फाइव हो गया। तो ये टेक्स्ट फाइव एक्सएल है, ये आपके एल जी में रहेगा, ठीक है। सेम ऐसे ही एम डी में भी करेंगे, तो एम डी फाइव एक्सएल ये हो गया। अब पैराग्राफ के लिए क्रिएट करते हैं, तो यहाँ पे टेक्स्ट टू एक्सएल करेंगे, ये आपके एल जी में रहेगा। सेम ऐसे ही एम डी के लिए भी क्रिएट करेंगे, तो M D text two XL, तो ये आपके एम डी के लिए हो गया। तो ये आपका पैराग्राफ भी क्रिएट हो गया। अब इस पैराग्राफ को कुछ इस तरीके से क्रिएट करना है, तो बी आर टैग का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे बी आर टैग का यूज़ करते हैं, बी आर, और क्लास नेम यूज़ करेंगे, तो हिडन करेंगे। तो यहाँ पे बी आर टैग करने पे ये सेम ऐसे ही दिखने लगा। बट प्रॉब्लम एक होगा, इंस्पेक्ट जब करेंगे तो ये मोबाइल स्क्रीन में फुल दिखना चाहिए। तो मोबाइल स्क्रीन में फुल दिखने के लिए यहाँ पे क्लास नेम का यूज़ करेंगे और इसमें देंगे हिडन। ये आपके मोबाइल में ये हिडन दिखेगा। जैसे आप हिडन को जैसे आप हिडन को रिमूव करते हैं तो ये देखिए कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो मोबाइल में बहुत ही अजीब दिख रहा है। तो इसको क्या करेंगे, यहाँ पे फ्लेक्स रैप का यूज़ करेंगे ताकि मोबाइल में ये ऐसे दिखे कि ये बी आर आपके मोबाइल में नहीं दिखना चाहिए। तो उसको कैसे क्रिएट करेंगे, तो उसको क्रिएट करने के लिए हिडन का यूज़ करेंगे। जब आप हिडन क्लास का यूज़ करेंगे तो मोबाइल में हिडन हो जाएगा, ये बी आर आपके मोबाइल में हिडन हो जाएगा। बट हमें लैपटॉप और टैबलेट में यूज़ करना है, तो यहाँ पे ब्लॉक का यूज़ करेंगे, एल जी ब्लॉक। तो इसके वजह से आपके एल जी में भी दिखेगा और सेम एम डी के लिए भी करेंगे ब्लॉक और एस एम के लिए भी करेंगे ब्लॉक। तो इसके हेल्प से ये एल जी, एम डी और एस एम में दिखेगा और मोबाइल में हिडन रहेगा। अब वीडियो को क्रिएट करते हैं, तो वीडियो टैग पे जाएंगे और यहाँ पे कंट्रोलर्स को रिमूव करेंगे और विड्थ और हाइट देंगे। तो विड्थ देते हैं, तो एल जी के लिए विड्थ देते हैं, विड्थ थर्टी फाइव ई एम, ठीक है। एम डी के लिए भी करेंगे विड्थ थर्टी फाइव ई एम, ये हो गया। और रिफ्रेश करते हैं तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अब इसे ऑटोमेटिकली चलाना है, तो चलाने के लिए ऑटो प्ले करेंगे। तो यहाँ पे ऑटो प्ले करते हैं ट्रू, ये ट्रू हो गया। और म्यूटेड करेंगे, म्यूटेड, और रिफ्रेश करते हैं तो ये चलने लगा, ये ऑटोमेटिकली चल रहा है। क्या ये रिस्पॉन्सिव है? तो इंस्पेक्ट करेंगे और देखेंगे तो ये रिस्पॉन्सिव नहीं है। तो रिस्पॉन्सिव करने के लिए आपको यहाँ पे फ्लेक्स रैप का यूज़ करना होगा ताकि ये वर्टिकली दिखे। और यहाँ पे पैडिंग का यूज़ करेंगे तो यहाँ पे पी वाई टेन करते हैं तो टॉप से पैडिंग ले लिया, और लेफ़्ट से भी लेंगे तो पी एक्स फाइव करते हैं तो पी एक्स फाइव हो गया, ठीक है। और इसको इस तरीके से क्रिएट करना है तो टेक्स्ट को सेंटर करेंगे तो यहाँ पे सेंटर करते हैं, टेक्स्ट सेंटर, तो ये सेंटर में चला जाएगा। और इसका फॉन्ट साइज चेंज करेंगे तो फॉन्ट साइज टेक्स्ट थ्री एक्सएल करते हैं, टेक्स्ट थ्री एक्सएल। और जैसे ही आप लैपटॉप में जाएंगे तो ये सेंटर हो गया, बट इसे हमें स्टार्ट में रखना है तो टेक्स्ट स्टार्ट कर देंगे, तो एल जी टेक्स्ट स्टार्ट और एम डी में भी टेक्स्ट स्टार्ट और एस एम में भी टेक्स्ट स्टार्ट, मतलब स्टार्टिंग से रहेगा और मोबाइल में सेंटर में रहेगा। ये सेंटर में आ गया। अब इसे भी इस तरीके से क्रिएट करना है तो इसको सेंटर करेंगे तो यहाँ पे टेक्स्ट सेंटर करते हैं तो ये सेंटर में आ गया। और इसका फॉन्ट साइज चेंज करेंगे तो यहाँ पे टेक्स्ट एल जी करते हैं तो ये टेक्स्ट एल जी हो गया। तो इस पैराग्राफ का टेक्स्ट एल जी हो गया, तो ये एल जी मोबाइल स्क्रीन में दिखेगा। और जैसे ही आप लैपटॉप में जाएंगे सेम प्रॉब्लम आया, तो इसके लिए यहाँ से कॉपी करते हैं और यहाँ पे पेस्ट करेंगे तो ये लार्ज डिवाइस में टेक्स्ट स्टार्टिंग में रहेगा। तो यहाँ पे एंजॉय कंपोनेंट 80% क्रिएट हो गया। तो ये लेफ्ट वाले क्लास नेम में मार्जिन बॉटम का यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे मार्जिन बॉटम 10 करते हैं तो यहाँ पे मार्जिन बॉटम 10 आ गया। तो ये मोबाइल स्क्रीन में मार्जिन बॉटम 10 चाहिए, तो लैपटॉप में नहीं चाहिए, तो यहाँ पे L G M B zero करेंगे, M D M D M B zero करते हैं, S M M B zero करेंगे, तो एल जी एम डी और एस एम में मार्जिन बॉटम 0 रहेगा। ये केवल मोबाइल में दिखेगा। तो ये आपका एंजॉय कंपोनेंट क्रिएट हो गया।
अब हमें क्या करना है, एच आर लाइन का यूज़ करना है, जैसे यहाँ पे क्रिएट किया गया। तो एच आर लाइन को यूज़ करते हैं। तो ये आपका मेन डिव है और मेन डिव के अंदर एक डिव बनाएंगे और डिव का क्लास नेम देंगे एच आर लाइन, और इस क्लास नेम के अंदर इंडेक्स डॉट सी एस एस में क्लास यूज़ किया गया है बैकग्राउंड कलर और हाइट, ठीक है। तो यहाँ पे आपका हॉरिजॉन्टल लाइन आ गया। तो ये आपका एंजॉय कंपोनेंट कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट कंपोनेंट को क्रिएट करते हैं। तो फिफ्थ स्टेप में एंजॉय कंपोनेंट को क्रिएट कर लिया गया। अब सिक्स स्टेप में डाउनलोड कंपोनेंट को क्रिएट करना है। तो डाउनलोड कंपोनेंट को क्रिएट करना है तो सेम ऐसे ही है जैसे आपका एंजॉय कंपोनेंट है, तो उस कंपोनेंट को हम लोग रीयूज़ में ले सकते हैं। तो पहले हमें डाउनलोड कंपोनेंट क्रिएट करना है, देन एंजॉय कंपोनेंट को रीयूज़ में लेंगे। तो कंपोनेंट्स में जाएंगे और यहाँ पे एक फाइल क्रिएट करते हैं download dot J S X, R F C करेंगे और होम पेज में डाउनलोड को इंपोर्ट करते हैं। तो एंजॉय के बाद डाउनलोड का यूज़ करेंगे, डाउनलोड कंपोनेंट ये टॉप पे इंपोर्ट हो गया और यहाँ पे आपका ये डाउनलोड दिख रहा है, ठीक है। तो ये आपका एंजॉय कंपोनेंट है और ये आपका डाउनलोड कंपोनेंट है। तो इसमें कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, इस कंपोनेंट को यूज़ कर लेते हैं। तो एंजॉय कंपोनेंट को कॉपी करेंगे और डाउनलोड कंपोनेंट में पेस्ट करेंगे, ठीक है। और इसको रिमूव करके डाउनलोड करेंगे, डाउनलोड, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये दिख रहा है। अब इसको यहाँ लाना है और इसको यहाँ लाना है। तो ये कैसे करेंगे, तो इसको करने के लिए आपको क्या करना है, ये लेफ़्ट वाला है तो लेफ़्ट वाले में क्या करना है, लेफ़्ट को राइट करना है और राइट को लेफ़्ट करना है, ठीक है। तो इसको कॉपी करते हैं और यहाँ पे लेफ़्ट करेंगे और इसको भी लेफ़्ट करेंगे। ये आपका लेफ़्ट वाला हो गया और यहाँ पे राइट करेंगे, राइट, ठीक है। तो ये ऐसे दिख रहा है। और टेक्स्ट को चेंज करेंगे तो इसको कॉपी करते हैं, तो इसे रिमूव करेंगे और यहाँ पे, तो यहाँ पे ये टेक्स्ट चेंज हो गया। अब हमें इस पैराग्राफ को लेना है तो इसको कॉपी करेंगे, तो इसे रिमूव करेंगे और यहाँ पे पेस्ट करेंगे। यहाँ पे ये बी आर टैग का यूज़ किया गया है ताकि स्पेस आ जाए। तो ये देखिए यहाँ पे आ गया। अब इस वीडियो को चेंज करेंगे तो इस वीडियो को चेंज करना है तो यहाँ पे बी टू का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे डाउनलोडिंग का वीडियो आ गया, ठीक है। विड्थ और हाइट चेंज करेंगे, विड्थ और हाइट चेंज करना है तो यहाँ पे ट्वेंटी करते हैं एम डी और एल जी में ट्वेंटी रहेगा और मोबाइल स्क्रीन में ट्वेंटी रहेगा, ट्वेंटी ई एम, ठीक है। और सेम ऐसे ही और इंजॉय कंपोनेंट को भी देंगे। तो जो ये आपका वीडियो दिख रहा है इसमें विड्थ देंगे thirty E M, thirty E M. Mobile में इसका विड्थ थर्टी ई एम हो गया और इसका ट्वेंटी ई एम हो गया, ठीक है। बट जो क्लोन पहले से किया गया है उसमें ऐसे दिख रहा है, पहले आपका लेफ्ट वाला आएगा उसके बाद आपका राइट वाला आएगा मोबाइल में। तो उसको कैसे करेंगे, तो उसको करने के लिए आपको ऑर्डर का यूज़ करना होगा। तो डाउनलोड पे जाएंगे और लेफ़्ट है उसमें ऑर्डर लास्ट करेंगे तो ये लास्ट में चला जाएगा और ये मोबाइल के लिए केवल रहेगा। तो एलजी ऑर्डर फर्स्ट करेंगे, ठीक, और एमडी ऑर्डर फर्स्ट करेंगे, ठीक है, ये हो गया। तो यहाँ पे ऑर्डर का यूज़ करके लेफ़्ट को लास्ट किया गया और राइट को फर्स्ट किया गया। लैपटॉप में भी अच्छे से दिख रहा है और यहाँ पे हॉरिजेंटल लाइन भी आ गया। तो ये आपका डाउनलोड कंपोनेंट क्रिएट हो गया। अब हमें नेक्स्ट कंपोनेंट क्रिएट करना है। तो आपका नेक्स्ट कंपोनेंट है वॉच। वॉच भी आपका सेम है जैसे आपका एंजॉय कंपोनेंट था, तो सेम उस कंपोनेंट को यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले वॉच कंपोनेंट को क्रिएट करते हैं। तो कंपोनेंट्स फोल्डर में जाएंगे और यहाँ पे देंगे watch dot J S X, R F C करेंगे और होम पेज में वॉच कंपोनेंट को इंपोर्ट करेंगे, वॉच, ठीक है, ये टॉप पे इंपोर्ट हो गया। और इंजॉय कंपोनेंट को कॉपी करते हैं और वॉच कंपोनेंट में पेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे आपका इंजॉय कंपोनेंट आ गया। तो इंजॉय कंपोनेंट को रिमूव करेंगे और यहाँ पे वॉच देंगे। तो वॉच कंपोनेंट और इंजॉय कंपोनेंट सेम कंपोनेंट है, तो आप रीयूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपका वॉच कंपोनेंट आ गया। अब टेक्स्ट को चेंज करेंगे। तो ये आपका वॉच कंपोनेंट है, तो वॉच कंपोनेंट का टेक्स्ट चेंज करते हैं। तो इसे रिमूव करेंगे और यहाँ पे वॉच एवरीवेयर देते हैं और इसका भी टेक्स्ट चेंज करेंगे। तो यहाँ से इसे रिमूव करते हैं और यहाँ पे पेस्ट करते हैं और यहाँ पे बी आर टैग का यूज़ किया गया है। और वीडियो को चेंज करेंगे तो वीडियो को चेंज करने के लिए यहाँ पे वी थ्री का यूज़ करते हैं।
और रिफ्रेश करेंगे तो ये आपका ये कंपोनेंट आ गया। तो ये वॉच कंपोनेंट क्रिएट हो गया। अब नेक्स्ट कंपोनेंट क्रिएट करते हैं। तो नेक्स्ट कंपोनेंट आपका है क्रिएट प्रोफाइल्स। तो क्रिएट प्रोफाइल्स कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो यहाँ पे सेम वैसे ही करेंगे जैसे डाउनलोड कंपोनेंट को यूज़ किए हैं। तो डाउनलोड कंपोनेंट को रीयूज़ में लेंगे। तो यहाँ पे क्रिएट करते हैं एक component create profile dot J S X, R F C करेंगे और इस कंपोनेंट को होम पेज पे यूज़ करते हैं, क्रिएट प्रोफाइल। ये टॉप पे इंपोर्ट हो गया। तो डाउनलोड कंपोनेंट को रीयूज में लेंगे तो इसे कॉपी करते हैं और क्रिएट प्रोफाइल पे पेस्ट करेंगे और यहाँ पे देंगे क्रिएट प्रोफाइल। तो डाउनलोड को रिमूव करेंगे और यहाँ पे क्रिएट प्रोफाइल को देंगे। तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो यहाँ पे इसे चेंज करते हैं। तो ये आपका वीडियो टैग है, तो यहाँ पे इमेज टैग लेंगे, इमेज, और यहाँ पे पेस्ट करेंगे और इसमें इमेज देंगे। तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो इसका विड्थ और हाइट चेंज करते हैं। तो इमेज का विड्थ थर्टी फाइव ई एम है और मोबाइल स्क्रीन में ट्वेंटी फाइव ई एम रहेगा। तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो इसका टेक्स्ट चेंज करते हैं। तो यहाँ पे इसे रिमूव करते हैं और यहाँ पे इसे पेस्ट करेंगे। तो ये आपका एच टू हो गया। तो यहाँ पे क्रिएट प्रोफाइल फॉर किड्स आ गया। अब इस पैराग्राफ को चेंज करते हैं। तो इसे रिमूव करेंगे और यहाँ पे पेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे दो तो यहाँ पे दो बी आर का यूज़ किया गया है ताकि स्पेस आ जाए। तो ये क्रिएट प्रोफाइल्स क्रिएट हो गया। अब हमें नेक्स्ट कंपोनेंट क्रिएट करना है। तो नेक्स्ट कंपोनेंट आपका है एफ ए क्यू का कंपोनेंट। तो एफ ए क्यू का कंपोनेंट क्रिएट करने के लिए आपको होम पेज पे जाना है और होम पेज पे क्रिएट करते हैं। तो ये कुछ इस तरीके से एफ ए क्यू का कंपोनेंट रहेगा। तो इस पर क्लिक करने पे ये टेक्स्ट दिखे। तो इसको क्रिएट करते हैं। तो सबसे पहले इसका डेटा क्रिएट करना होगा। तो डेटा क्रिएट करने के लिए तो एक फोल्डर क्रिएट करेंगे एस आर सी फोल्डर में, डेटा, और डेटा के अंदर देंगे F A Q data dot J S X. तो यहाँ पे आपका एफ ए क्यू का डेटा आ गया। अब एफ ए क्यू डेटा को मैप करेंगे। तो होम पेज पे जाते हैं और होम पेज में एक डिव बनाएंगे। तो यहाँ पे एक एच टू लेते हैं और एच टू के अंदर ये टेक्स्ट देंगे। तो इसे कॉपी करते हैं और यहाँ पे पेस्ट करेंगे। क्लास नेम लेते हैं और टेक्स्ट वाइट करेंगे, वाइट।
और इसको यहाँ पे सेंटर में लाना है तो टेक्स्ट सेंटर करेंगे, टेक्स्ट सेंटर, तो ये सेंटर में आ जाएगा। तो यहाँ पे फॉन्ट साइज़ देते हैं, तो एलजी के लिए फॉन्ट साइज़ देंगे टेक्स्ट फाइव एक्सएल, एमडी के लिए भी देंगे टेक्स्ट फाइव एक्सएल और मोबाइल के लिए टेक्स्ट थ्री एक्सएल देंगे और फॉन्ट को बोल्ड करते हैं तो ये फॉन्ट बोल्ड हो जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं टेक्स्ट का फॉन्ट साइज चेंज हो गया। टॉप से पैडिंग लेते हैं तो पी वाई टेन करते हैं तो टॉप से पैडिंग टेन हो गया। बट मोबाइल स्क्रीन में कुछ इस तरीके से इस टेक्स्ट को दिखाना है तो यहाँ पे क्या करेंगे, बी आर टैग का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे बी आर टैग का यूज़ करते हैं और क्लास नेम देंगे और एल जी हिडन करेंगे, एम डी हिडन करेंगे और एस एम हिडन करेंगे। तो ये एल जी, एम डी और एस एम में हिडन रहेगा। तो यहाँ पे देखिए ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है, ठीक है। अब हमें एफ ए क्यू का कंपोनेंट क्रिएट करना होगा, तो एक कंपोनेंट क्रिएट करते हैं F A Q dot J S X. तो ये कंपोनेंट क्रिएट हो गया और यहाँ पे आर एफ सी करेंगे और home dot J S X में यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे एक डिव बनाते हैं और यहाँ पे मैप करते हैं एफ ए क्यू डेटा को, एफ ए क्यू डेटा ये टॉप पे इंपोर्ट हो गया और डॉट मैप करेंगे, मैप के अंदर आइटम आएगा और index, fat arrow, curly bracket और रिटर्न करेंगे एफ ए क्यू कंपोनेंट को। F A Q component top में इंपोर्ट हो जाएगा, यहाँ पे ये इंपोर्ट हो गया। और यहाँ पे क्या करेंगे, आइटम से टाइटल और डिस्क्रिप्शन को लेंगे तो डी स्ट्रक्चर कर लेते हैं, कॉन्स्ट टाइटल और डेस्क डिस्क्रिप्शन इक्वल होगा ये आइटम से, ठीक है। आइटम से टाइटल और डिस्क्रिप्शन आ रहा है और यहाँ पे प्रॉप्स को पास कर देंगे, टाइटल को पास कर रहे हैं और डिस्क्रिप्शन को, ये हो गया, ठीक है। और की को भी पास कर देते हैं, की में आपका इंडेक्स आएगा। तो एफ ए क्यू कंपोनेंट में टाइटल, डिस्क्रिप्शन, प्रॉप्स को पास किया जा रहा है। अब इस प्रॉप्स को एफ ए क्यू कंपोनेंट में रिसीव कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एफ ए क्यू का कंपोनेंट दिख रहा है। तो पहले हमें क्या करना है, पहले एफ ए क्यू कंपोनेंट को क्रिएट कर लेते हैं, देन मैप कर लेंगे। तो उसको क्रिएट करने के लिए यहाँ पे इसे कमेंट करते हैं और यहाँ पे एफ ए क्यू देते हैं, एफ ए क्यू, ठीक है। तो पहले एफ ए क्यू कंपोनेंट को क्रिएट करते हैं।
सेम ऐसे ही एफ ए क्यू कंपोनेंट को क्रिएट करते हैं, देन मैप करेंगे। तो F A Q component create करने से पहले रिएक्ट आइकन्स को इंस्टॉल करना होगा। तो यहाँ पे N P M I react icons, तो ये इंस्टॉल हो जाएगा, तो आइकन्स को ले सकते हैं। तो ये आपका रिएक्ट आइकन्स इंस्टॉल हो गया। अब हमें क्या करना है, एफ ए क्यू कंपोनेंट को क्रिएट करना है। तो एफ ए क्यू कंपोनेंट में जाएंगे और यहाँ पे एक डिव लेंगे। मेन डिव के अंदर एक और डिव लेते हैं और इसमें एक और डिव लेंगे और इसके अंदर एक डिव लेंगे जिसमें आपका एक एच वन आएगा। एच वन में आपका टाइटल आएगा। तो यहाँ से कॉपी करते हैं, व्हाट इज़ नेटफ्लिक्स, ये आपका टाइटल आएगा। ये आपका मेन डिव हो गया, एफ ए क्यू का मेन डिव, FAQ मेन, और ये आपका एक और डिव है और इस डिव के अंदर एक मेन डिव है, ठीक है। मेन डिव के अंदर दो आइटम आएगा, एक ये टाइटल और ये एक आइकन। तो यहाँ पे क्या करेंगे, एक डिव लेंगे जिसका एक लेफ्ट रहेगा और लेफ्ट के अंदर एक एच वन रहेगा जिसमें टाइटल रहेगा। ये लेफ्ट हो गया, ठीक। और एक राइट लेंगे, तो राइट कमेंट देते हैं और एक डिव लेंगे राइट, ठीक है। और राइट में आपका आइकन्स आएगा, तो प्लस आइकन लेंगे रिएक्ट आइकन से। तो ये आइकन आपका, और इसे रिएक्ट आइकन से इंपोर्ट करना होगा। तो यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे, इंपोर्ट फ्रॉम रिएक्ट आइकन और ए आई। इस फोल्डर से ये आइकन आ रहा है, ये आप रिएक्ट आइकन से ले सकते हैं। देन सेकेंड आइकन है ये माइनस का, तो एक माइनस के लिए भी लेंगे। तो माइनस का लेने के लिए यहाँ पे इंपोर्ट करेंगे और यहाँ पे माइनस का लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये दोनों दिख रहा होगा, व्हाट इज़ नेटफ्लिक्स और ये आइकन, और ये आपका पैराग्राफ है। ये मेन टॉप के लिए हो गया और एक बॉटम के लिए क्रिएट, यहाँ पे एक क्लास नेम बनाएंगे मेन बॉटम, मेन बॉटम, ठीक है। इसमें आपका पैराग्राफ आएगा। तो यहाँ पे पैराग्राफ को कॉपी करते हैं और यहाँ पे पेस्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका पैराग्राफ आ गया। अब हमें टॉप को बैकग्राउंड कलर देंगे। ये आपका टॉप आइटम है, टॉप आइटम को बैकग्राउंड कलर देते हैं। यहाँ पे ये बैकग्राउंड कलर दिख रहा है। और जो आपका मेन डिव है उसमें कंटेनर एम एक्स ऑटो का यूज़ करेंगे ताकि दोनों तरफ से इक्वल स्पेस ले ले। तो ये आपका एफ ए क्यू मेन है, तो यहाँ पे कंटेनर देंगे, कंटेनर एम एक्स ऑटो, ये हो गया। तो यहाँ पे एम एक्स ऑटो हो गया और मैक्सिमम विड्थ सिक्स एक्सएल देंगे। इसको इस तरह से क्रिएट करना है तो मैक्सिमम विड्थ सिक्स एक्सएल देंगे एल जी में। तो यहाँ पे मैक्सिमम विड्थ देते हैं L G maximum width six XL. तो यहाँ पे देखिए मैक्सिमम विड्थ सिक्स एक्सएल हो गया। सेम ऐसे ही एम डी के लिए भी करेंगे, तो यहाँ पे एम डी देते हैं, एम डी, और टेक्स्ट को वाइट करते हैं ताकि टेक्स्ट वाइट रहेगा। ठीक है, तो यहाँ पे ये वाइट दिखने लगा। तो ये आपका मेन डिव कंप्लीट हो गया। अब हमें क्या करना है, मेन टॉप पे काम करना है। तो जैसे ही इस पे होवर कर रहे हैं तो इसका बैकग्राउंड कलर चेंज हो रहा है, तो इसमें होवर देते हैं तो ये आपका बैकग्राउंड कलर है और होवर करने पे देखिए बैकग्राउंड कलर चेंज हो रहा है। ये हो गया। अब हमें यहाँ पे फ्लेक्स का यूज़ करना होगा ताकि दोनों एक साथ आ जाए। तो यहाँ पे फ्लेक्स करेंगे, फ्लेक्स जस्टिफाई बिटवीन और आइटम को सेंटर करेंगे तो ये दोनों सेंटर में आ जाएगा। और पी एक्स फाइव करेंगे और पी वाई फोर करेंगे तो पैडिंग एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस में फोर और फाइव ले लेगा। और इस पर क्लिक कर रहे हैं तो कर्सर पॉइंटर हो तो यहाँ पे कर्सर पॉइंटर का यूज़ करेंगे। तो ये कर्सर पॉइंटर हो गया। अब हमें टाइटल पे वर्क करना है तो ये आपका एच वन है और यहाँ पे क्लास नेम का यूज़ करते हैं। तो टेक्स्ट का फॉन्ट साइज चेंज करते हैं तो यहाँ पे एल जी का यूज़ करेंगे टेक्स्ट टू एक्सएल। ठीक है, एम डी के लिए भी टू एक्सएल देंगे, एम डी। ठीक है, और टेक्स्ट एक्सएल करेंगे मोबाइल स्क्रीन के लिए। तो यहाँ पे देख सकते हैं, तो ये आपका लेफ्ट वाला क्रिएट हो गया। अब हमें राइट वाले के लिए क्रिएट करना है तो यहाँ पे बटन का यूज़ करेंगे। बटन, ये आपका प्लस का बटन रहेगा और एक बटन आपका माइनस का रहेगा। टाइप देते हैं बटन, इसका भी टाइप देंगे बटन। ठीक है, ये दो बटन हो गए, प्लस और माइनस। अब इसका साइज चेंज करते हैं तो क्लास नेम का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे टेक्स्ट का फॉन्ट साइज चेंज करेंगे, L G text four XL, M D text four XL, ये हो गया। और टेक्स्ट को टू एक्सएल करेंगे मोबाइल स्क्रीन के लिए। तो यहाँ पे ये देखिए कुछ इस तरीके से दिख रहा है। सेम ऐसे ही प्लस के लिए भी करेंगे तो इसे कॉपी करते हैं और यहाँ पे पेस्ट करेंगे।
ठीक है, अब बॉटम के लिए क्रिएट करते हैं। तो बॉटम में जाएंगे तो ये आपका बॉटम का है, तो यहाँ पे बैकग्राउंड कलर का यूज करेंगे। तो यहाँ पे बैकग्राउंड कलर देते हैं बीजी, तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। और यहाँ पे पैडिंग देते हैं P X five, P Y four और एम वाई देंगे, मार्जिन देंगे वन पिक्सल। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से दिख रहा। अब इस पैराग्राफ का फॉन्ट साइज चेंज करेंगे तो टेक्स्ट टू एक्सएल करते हैं और कर्सर पॉइंटर करेंगे, ये हो जाएगा। और टेक्स्ट जस्टिफाई करेंगे, ये जस्टिफाई हो जाएगा दोनों तरफ से इक्वल स्पेस में। ये आपके मोबाइल में रहेगा और जैसे लैपटॉप में देखना है तो टेक्स्ट को स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पे टेक्स्ट स्टार्ट करते हैं, L G text start. Same ऐसे ही एम डी के लिए भी करेंगे, तो इसे कॉपी करके पेस्ट करते हैं और यहाँ पे एम डी करेंगे। ठीक है, अब इस पे लॉजिक लगाएंगे, इस पे क्लिक करें तो ये ओपन हो। यहाँ पे यूज स्टेट का यूज़ करते हैं, ओपन और सेट ओपन। इसका इनिशियल स्टेट फॉल्स रहेगा और यूज स्टेट को इंपोर्ट करते हैं। तो टॉप पे यूज स्टेट इंपोर्ट हो गया। और यहाँ पे ऑन क्लिक का यूज़ करेंगे तो टॉप मेन है, तो यहाँ पे ऑन क्लिक इवेंट का यूज़ करेंगे, on click fat arrow set open और इसमें देंगे नॉट ओपन. जब ये ओपन नहीं रहेगा तो इसे ओपन कर दो और जब ये ओपन होगा तो ये दिखेगा, ये आपका जो मेन डीफ है। जब इस पर क्लिक करें तब ये दिखे। तो यहाँ पे क्या करेंगे, इसको कॉपी करते हैं और एक करली ब्रैकेट लेंगे और यहाँ पे ओपन देंगे। जब आपका ओपन आएगा तभी ये दिखेगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं जब ये ओपन आएगा तभी ये दिखेगा, ओपन नहीं किया गया है तो नहीं दिख रहा है। इस पर क्लिक करेंगे तो ये ओपन दिख रहा है और इस पर ऐसे करेंगे तो ये रिमूव हो जाएगा। अब यहाँ पे क्या करना है, जैसे इस पर क्लिक करें तो ये आइकन चेंज होते रहे। जैसे इस पर क्लिक करें तो ये माइनस हो जा रहा है और ऐसे करने पे प्लस हो जा रहा है। तो ऐसे कैसे क्रिएट करेंगे, तो क्रिएट करने के लिए ये पहले माइनस है और ये प्लस है, तो यहाँ पे करली ब्रैकेट लेते हैं और लॉजिक देंगे, टर्नरी ऑपरेटर का यूज़ करेंगे ओपन। जब ये ओपन रहेगा तो ये माइनस का आइकन दिखेगा और जब ये क्लोज रहेगा तो प्लस का आइकन दिखेगा। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए ये क्लोज है तो प्लस का आइकन दिख रहा है और जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो ये माइनस का दिखेगा। यहाँ पे बटन टैग की कोई ज़रूरत नहीं है तो इसे रिमूव करते हैं।
हाँ, अब ये अच्छे से दिखेगा। ठीक है, इस पर क्लिक कर रहे हैं तो ये दिख रहा है। अब हम FAQ का यूज़ कर सकते हैं और इस पर इंस्पेक्ट करते हैं। मोबाइल स्क्रीन में थोड़ा सा रिस्पॉन्सिव करते हैं तो ये जो आपका मेन डिव है इसमें पी एक्स फाइव करेंगे तो ये ऐसे दिखेगा। हाँ, अब ये अच्छा दिख रहा है। अब इसे यूज़ करते हैं, जितने भी डेटा है उसे मैप करेंगे। तो होम पेज पे जाएंगे और इसे अनकमेंट करते हैं और इसे रिमूव करते हैं। ठीक है, तो टाइटल डिस्क्रिप्शन प्रॉप्स को रिसीव करेंगे। तो FAQ component में जाते हैं और यहाँ पे टाइटल देते हैं, टाइटल और डिस्क्रिप्शन, तो ये हो गया। और यहाँ पे ये टाइटल है तो इसे रिमूव करेंगे और यहाँ पे टाइटल देंगे, टाइटल। ये आपके FAQ data से टाइटल आ रहा है और ये आपका डिस्क्रिप्शन है तो इसे रिमूव करते हैं और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन देंगे। ठीक है, तो ये ऐसे दिखने लगा। और यहाँ पे मार्जिन बॉटम का यूज़ करेंगे तो यहाँ पे मार्जिन बॉटम टू देते हैं। हाँ, अब ये बिल्कुल अच्छा दिख रहा है आपका FAQ। तो इस तरह से आप अपने FAQ को क्रिएट कर सकते हैं। अब FAQ के बाद ये इनपुट और बटन को क्रिएट करना है, तो इसको हम पहले ही क्रिएट किए हैं तो इसे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे हीरो सेक्शन पे जाएंगे और यहाँ पे आपका है इनपुट और बटन, तो ये आपका पैराग्राफ आ गया और ये इनपुट आ गया। तो इसे कॉपी करते हैं और होम पेज पे जाएंगे और ये आपका FAQ का हो गया और एक डिव लेंगे और इसके अंदर इसे पेस्ट कर देंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से दिख रहा है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, मार्जिन लेंगे तो होम पेज पे जाते हैं और ये आपका FAQ का डेटा है तो इसके ऊपर मार्जिन बॉटम देते हैं। ठीक है, तो ये हो गया। इंस्पेक्ट करेंगे तो ये आपका FAQ का कंपोनेंट बिल्कुल सही दिख रहा है। तो यहाँ पे हॉरिजॉन्टल लाइन का यूज़ करते हैं तो ये आपका इनपुट और बटन के लिए हो गया। यहाँ पे एच आर डिव का यूज़ करेंगे, डिव और क्लास नेम यूज़ करते हैं एच आर लाइन। तो यहाँ पे आपका एच आर लाइन आ गया और इसको मार्जिन बॉटम देते हैं ताकि यहाँ पे स्पेस दिख सके। तो यहाँ पे मार्जिन बॉटम सिक्सटी ले लिया गया और मोबाइल स्क्रीन में टेन। तो अब ये अच्छे से दिख रहा है और ये मोबाइल स्क्रीन में भी बहुत अच्छा से दिख रहा है। तो ये आपका FAQ का कंपोनेंट कंप्लीट हो गया। अब नेक्स्ट कंपोनेंट क्रिएट करते हैं फुटर। तो फुटर को क्रिएट करते हैं। तो फुटर को कुछ इस तरीके से क्रिएट करेंगे। तो इसको क्रिएट करने से पहले आपको फुटर कंपोनेंट क्रिएट करना होगा। तो कंपोनेंट्स पे जाएंगे और यहाँ पे एक कंपोनेंट क्रिएट करते हैं footer dot J S X, R F C करते हैं। तो ये आपका फुटर कंपोनेंट क्रिएट हो गया। इसको होम पेज पे यूज़ करेंगे। तो ये आपका एफ ए क्यू का हो गया और यहाँ पे फुटर कंपोनेंट को देंगे फुटर, ठीक है। तो ये फुटर का हो गया। अब फुटर कंपोनेंट को क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे एक डिव लेंगे और डिव के अंदर एक पैराग्राफ लेते हैं और पैराग्राफ के अंदर आपका ये रहेगा और इसमें पेस्ट करते हैं। यहाँ पे ये अंडरलाइन है तो इससे क्या करते हैं, कॉपी करेंगे और स्पैन टैग का यूज़ करेंगे और यहाँ पे पेस्ट करेंगे और यहाँ पे क्लास नेम देते हैं अंडरलाइन, ठीक है। ये आपका पहला पैराग्राफ कंप्लीट हो गया। देन सेकंड है आपका डिव। तो यहाँ पे फोर डिव लेंगे, तो यहाँ पे फोर डिव लेते हैं। तो यहाँ पे एक मेन डिव लेंगे, मेन मेन डिव के अंदर एक पहला डिव लेते हैं वन, दूसरा डिव लेते हैं टू, थर्ड डिव लेंगे थ्री, फोर्थ डिव लेंगे। तो इसमें आपका फोर डिव क्रिएट हो गया। अब इसके अंदर यूएल और एलआई को क्रिएट करेंगे। तो यूएल और एलआई को क्रिएट करने के लिए यहाँ पे यूएल टैग को लेंगे और इसके अंदर एलआई टैग लेंगे, ठीक है। तो एलआई के अंदर इन सभी टेक्स्ट को देंगे, तो इसे कॉपी करते हैं और यहाँ पे पेस्ट करेंगे। तो ये आपका एलआई क्रिएट हो गया, ठीक है। तो सेम ऐसे ही इन सभी डिव में क्रिएट करेंगे। तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। इसका टेक्स्ट चेंज करते हैं, तो यहाँ पे क्लास नेम यूज़ करते हैं टेक्स्ट ग्रे 300, ठीक है। तो ये टेक्स्ट ग्रे आ गया और मार्जिन बॉटम देंगे फाइव। आपका ये पैराग्राफ कंप्लीट हो गया। मेन डिव में तो टेक्स्ट ग्रे 300, तो सभी का टेक्स्ट चेंज हो जाएगा। और फ्लेक्स का यूज़ करते हैं, फ्लेक्स जस्टिफाई बिटवीन, ठीक है। ये आपका यूएल है, तो इसे कॉपी करेंगे और यहाँ पे पेस्ट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए ये दिख रहा है। तो आगे इसे चेंज करते हैं और मार्जिन बॉटम फोर करेंगे और कर्सर पॉइंटर करेंगे। जितने भी है इस पर क्लिक करेंगे तो ये कर्सर पॉइंटर दिखेगा और यहाँ पे अंडरलाइन दिख रहा है, तो अंडरलाइन करते हैं। तो अंडरलाइन करने के लिए यूएल पे क्लास नेम का यूज़ करेंगे और यहाँ पे अंडरलाइन देंगे और यहाँ पे अंडरलाइन देंगे। तो यहाँ पे अंडरलाइन दिख रहा है और दोनों तरफ से स्पेस चाहिए। मेन डिव को कंटेनर देंगे, कंटेनर एम एक्स ऑटो मैक्स विड्थ सिक्स एक्सएल और पी वाई ट्वेंटी देंगे, ये एल जी के लिए रहेगा और सेम एम डी के लिए भी देंगे, तो यहाँ पे एम डी देंगे, ठीक है। और मोबाइल के लिए पी वाई टेन देते हैं और पी एक्स फाइव देंगे, ठीक है। तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है और इंस्पेक्ट करेंगे तो ये ऐसे दिख रहा है, बट हमें क्या करना है, इस तरीके से दिखाना है। इंस्पेक्ट करेंगे तो ऐसे, और एल आई पे मार्जिन बॉटम देते हैं C L M B three, जितने भी एल आई हैं वहाँ पे मार्जिन बॉटम देंगे तो ये कुछ इस तरीके से दिखेगा। तो सभी में मार्जिन बॉटम देते हैं तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से दिख रहा है। अब हमें क्या करना है, इसको क्रिएट करना है। तो ये पहले से हम क्रिएट किए हैं तो इसे यूज़ कर सकते हैं। आपका मेन डिव है और मेन डिव के बाद इसे यूज़ करेंगे। तो इसको पहले से क्रिएट किया गया था नेव बार में, तो इसे यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये आ गया। अब इसे यूज़ करना है तो इसे कॉपी करते हैं और यहाँ पे पैराग्राफ का यूज़ करते हैं और इसमें पेस्ट करेंगे और क्लास नेम देते हैं टेक्स्ट ग्रे थ्री हंड्रेड। तो ये हो गया और इसे इंस्पेक्ट करेंगे तो ये एकदम रिस्पॉन्सिव दिख रहा है, ठीक है। तो ये आपका फुटर भी कंप्लीट हो गया। अब हमें साइन इन फॉर्म को क्रिएट करना है, तो यहाँ पे जाएंगे, ये आपका साइन इन फॉर्म है तो इसे क्रिएट करते हैं। तो इसको क्रिएट करने के लिए हमें एक राउट को क्रिएट करना होगा। तो यहाँ पे एक पेज क्रिएट करते हैं रजिस्ट्रेशन, और इसके अंदर साइन इन देंगे, आरएफसी करते हैं और एक राउट क्रिएट करेंगे। तो इसे तो यहाँ पे साइन इन देते हैं, साइन इन, और यहाँ पे देंगे साइन इन। ये हो गया। तो इस पाथ पे ये एक पेज दिखेगा। तो नेव बार पे जाते हैं और यहाँ पे लिंक का यूज़ करेंगे। तो ये लिंक इंपोर्ट हो गया, टॉप पे ये लिंक इंपोर्ट हो गया रिएक्ट राउटर डोम से। और यहाँ पे टू का यूज़ करेंगे और यहाँ पे पाथ देंगे साइन इन। अब इस पर क्लिक करेंगे तो ये आपका साइन इन पेज दिखेगा। साइन इन पेज पे जाएंगे और यहाँ पे एक डिव लेंगे और यहाँ पे स्टाइल लेते हैं और बैकग्राउंड कलर का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे बैकग्राउंड कलर का यूज़ करना है तो हीरो सेक्शन में जाएंगे और यहाँ पे बैकग्राउंड कलर का यूज़ किया गया है तो इस स्टाइल को कॉपी करेंगे और यहाँ पे पेस्ट करेंगे।
तो यहाँ पे अभी कुछ नहीं दिख रहा है, बट अभी दिखेगा। अब यहाँ पे एक डिव लिया गया है और इसके अंदर एक और डिव लेंगे और यहाँ पे एक एच टू लेंगे और उसके अंदर देंगे साइन इन, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये साइन इन दिख रहा है और ये आपका इमेज दिख रहा है। देन एक डिव लेंगे और डिव के अंदर इनपुट लेंगे, तो ये आपका इनपुट आ गया। तो ये आपका इनपुट हो गया, ठीक। अब इनपुट में प्लेस होल्डर देते हैं, प्लेस होल्डर देंगे ईमेल और फ़ोन, ईमेल या फ़ोन नंबर, ईमेल या फ़ोन नंबर, प्लेस होल्डर हो गया। क्लास नेम का यूज़ करते हैं और यहाँ पे विड्थ को फुल करेंगे, आपका इनपुट का विड्थ फुल रहेगा और पी एक्स थ्री देते हैं, तो ये यहाँ से पी एक्स थ्री हो जाएगा और पी वाई देते हैं थ्री, तो ये ऐसे दिखने वाला है। और राउंडेड एम डी करेंगे, राउंडेड एम डी, ठीक। तो ये आपका राउंडेड एम डी हो गया और बैकग्राउंड कलर देंगे तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। और इस पर क्लिक कर रहे हैं तो ये आउटलाइन आ रहा है, तो आउटलाइन नन करेंगे, आउटलाइन नन, तो ये आउटलाइन नन हो गया। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे सेंटर करना है। तो सेंटर करने के लिए क्या करेंगे, ये जो आपका डिव है इसे फ्लेक्स करेंगे और जस्टिफाई सेंटर करेंगे और आइटम को भी सेंटर करते हैं और एच स्क्रीन लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका ये इनपुट दिख रहा है, तो ये हमें मेन डिव में देना है, तो इसे यहाँ पे इसमें देते हैं। तो यहाँ पे मैं दे देता हूँ मेन, ठीक है, और ये आपका सब मेन, ठीक। अभी सब मेन का बैकग्राउंड चेंज करेंगे, यहाँ पे बैकग्राउंड देंगे, तो यहाँ पे बीजी ब्लैक करते हैं और बीजी का ओपेसिटी चेंज करेंगे 75, ताकि ये ऐसे दिखे। तो यहाँ पे ये अभी नहीं दिख रहा है क्योंकि पैडिंग देना होगा, तो पैडिंग देंगे पी ट्वेंटी। तो पैडिंग देने पे ये बैकग्राउंड कलर दिख रहा है। और टेक्स्ट को वाइट करते हैं, टेक्स्ट वाइट और राउंडेड एलजी करेंगे, राउंडेड एलजी। तो यहाँ पे ये राउंडेड एलजी हो गया, ये कंप्लीट हो गया। अब टेक्स्ट का फॉन्ट साइज चेंज करेंगे, तो ये आपका एच वन है, क्लास नेम का यूज़ करेंगे और टेक्स्ट थ्री एक्सएल करते हैं, फॉन्ट बोल्ड करेंगे और मार्जिन देंगे सेवन। अब हमें क्या करना है, एक ईमेल के लिए हो गया और एक पासवर्ड के लिए। तो यहाँ पे एक ईमेल है और एक पासवर्ड के लिए क्रिएट करेंगे।
तो यहाँ पे क्या करते हैं, इसे कॉपी करेंगे और एक पासवर्ड के लिए कर देते हैं और इसका टेक्स्ट चेंज करेंगे और यहाँ पे ईमेल देंगे और यहाँ पे पासवर्ड देंगे। ये हो गया। ये दोनों चिपका हुआ है तो यहाँ पे एम पी सेवन करते हैं और एक बटन क्रिएट करेंगे। तो एक बटन क्रिएट करते हैं, तो यहाँ पे एक बटन क्रिएट करेंगे, तो एक बटन टैग लेते हैं, तो यहाँ पे देंगे साइन इन। ये साइन इन का हो गया। और यहाँ पे बैकग्राउंड कलर देंगे बीजी और टाइप देते हैं बटन। ये हो गया। और विड्थ को फुल देंगे और पी वाई थ्री देते हैं और राउंडेड एम डी देंगे, राउंडेड एम डी। ये हो गया। तो ये आपका साइन इन का बटन हो। तो ये दोनों चिपका हुआ है तो मार्जिन देंगे तो एम बी सेवन देते हैं, तो ये हो गया। तो ये आपका बटन भी क्रिएट हो गया। अब हमें यहाँ पे चेकबॉक्स क्रिएट करना है, तो चेकबॉक्स क्रिएट करते हैं। तो यहाँ पे एक डिव लेंगे और इसमें एक और डिव लेंगे और इसमें भी एक और डिव लेंगे और इसके अंदर एक इनपुट लेंगे और इसका टाइप देंगे चेकबॉक्स। ये इसका टाइप चेकबॉक्स हो गया। और क्लास नेम का यूज़ करेंगे और विड्थ देंगे फोर और हाइट भी देंगे फोर। तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। और यहाँ पे एक लेबल का यूज़ करेंगे और लेबल में देंगे रिमेंबर और इसे रिमूव करते हैं और यहाँ पे क्लास नेम देंगे और टेक्स्ट का कलर चेंज करते हैं, टेक्स्ट ग्रे 400 और फॉन्ट लाइट करेंगे और टेक्स्ट एसएम करते हैं। तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। और यहाँ पे एक टेक्स्ट का यूज़ करेंगे नीड हेल्प्स, तो ये आपका लेफ्ट का हो गया और एक राइट के लिए क्रिएट करेंगे। पैराग्राफ लेते हैं और इसमें पेस्ट करेंगे, ये हो गया। और क्लास नेम यूज़ करते हैं, फॉन्ट लाइट करेंगे और टेक्स्ट एसएम करते हैं और टेक्स्ट ग्रे 400, ये हो गया। तो यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे फ्लेक्स का यूज़ करेंगे, तो ये आपका मेन डिव है और मेन डिव में फ्लेक्स यूज़ करेंगे तो ये दोनों एक साथ आ गया। तो यहाँ पे जस्टिफाई बिटवीन करेंगे, ये इधर रहेगा और ये इधर रहेगा। तो यहाँ पे जस्टिफाई बिटवीन करते हैं, और दोनों को सेंटर करेंगे तो आइटम सेंटर का यूज़ करेंगे, आइटम सेंटर। तो ये दोनों सेंटर में हो गया और इन दोनों को भी सेंटर करेंगे तो यहाँ पे फ्लेक्स का यूज़ करते हैं और आइटम सेंटर करेंगे। तो यहाँ पे देखिए दोनों सेंटर में आ गया। और गैप का यूज़ करेंगे तो गैप वन देते हैं तो यहाँ पे गैप वन आ गया। और यहाँ पे मार्जिन बॉटम देंगे तो बटन को देंगे, तो ये आपका बटन है तो यहाँ पे एम बी टू देते हैं, तो यहाँ पे मार्जिन बॉटम आ गया। अब नेक्स्ट है यहाँ पे कुछ इस तरीके से इसे क्रिएट करना है, तो इसे कॉपी करते हैं और यहाँ पे फॉर्मेट डॉक्यूमेंट करेंगे और यहाँ पे एक डिव बनाएंगे और एक पैराग्राफ रहेगा और इसमें कुछ इस तरीके से क्रिएट करना है। तो इसको स्पेन टैग में देंगे, ठीक है। और इस पे क्लिक कर रहे हैं तो ये अंडरलाइन आ रहा है, तो इसको भी स्पेन टैग में देंगे, ठीक है। और क्लास नेम देते हैं और होवर करने पे अंडरलाइन हो जाए। और कर्सर पॉइंटर करते हैं और इस पे होवर कर रहे हैं तो ये अंडरलाइन हो जा रहा है। अब यहाँ पे फॉन्ट साइज चेंज करेंगे तो क्लास नेम लेते हैं और फॉन्ट लाइट करेंगे और टेक्स्ट ग्रे 400 ये हो गया। और यहाँ पे इसको भी फॉन्ट लाइट करेंगे, फॉन्ट लाइट, ये हो गया। तो ये कुछ इस तरीके से दिख रहा है। और यहाँ पे गैप चाहिए तो यहाँ पे गैप के लिए एक करली ब्रैकेट लेंगे और इसमें एक स्ट्रिंग देंगे तो इस तरह से हो जाएगा। तो यहाँ पे एक गैप दिखेगा। और यहाँ पे मार्जिन बॉटम देंगे तो एम बी टेन देते हैं, मार्जिन बॉटम टेन। और यहाँ पे इसको भी क्रिएट करते हैं तो इसे कॉपी करेंगे और यहाँ पे एक और डिव लेते हैं और पैराग्राफ लेंगे और ये लर्न मोर है तो इसको स्पेन टैग में देंगे और यहाँ पे मार्जिन बॉटम ट्वेंटी देते हैं और क्लास नेम देंगे और यहाँ पे फॉन्ट साइज चेंज करेंगे टेक्स्ट और टेक्स्ट ग्रे 400, ये हो गया। तो यहाँ पे ये पैराग्राफ दिख रहा है। अब इसका कलर चेंज करते हैं तो यहाँ पे क्लास नेम का यूज़ करेंगे और यहाँ पे टेक्स्ट ब्लू सिक्स हंड्रेड करेंगे तो ये ब्लू दिख रहा है। और यहाँ पे बी आर का यूज़ करेंगे तो यहाँ पे बी आर करने पे ये ऐसे दिखने लगा। और यहाँ पे मार्जिन बॉटम देते हैं तो एम बी फाइव करेंगे तो आपका मार्जिन बॉटम फाइव ले लिया। और यहाँ पे प्लेस होल्डर चेंज करेंगे तो ये आपका इनपुट है, प्लेस होल्डर चेंज करते हैं पासवर्ड। इस तरह से आप इस साइन इन फॉर्म को क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे मैं कमेंट दे देता हूँ, email, email, input, password, input, button, checkbox, sign in, text, sorry sign up, small text, ये हो गया। तो इस तरह से आप इस साइन इन फॉर्म को क्रिएट कर सकते हैं Tailwind CSS के हेल्प से। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।